Hey guys, welcome back to the video. And इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इतना आसान है, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो आप समझ सकते हो कि आ, समझ में आ भी रहा होगा कि कितना आसान है Mutual Funds के थ्रू अपने टारगेट्स को अचीव करना, लोअर मिडिल क्लास से अपर मिडिल क्लास तक पहुंचना कितना आसान है अगर म्यूचुअल फंड के थ्रू आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो। लेकिन फिर भी एक कमेंट आया एंड क्रेडिट मैं उसी कमेंट को दूंगा कि उसके कारण मेरे दिमाग में ये बात आई कि ये वीडियो बनाना चाहिए, समझाना चाहिए आप लोगों को। तो इतना आसान है फिर भी सारे लोग क्यों नहीं कर पाते हैं। एंड दूसरी जो जो एक्चुअल में कमेंट था कि एक टाइम पे सारे लोग अमीर नहीं बन सकते, दैट्स ट्रू. और बहुत ज़्यादा ही सच्चाई है इस बात में कि एक टाइम पे सारे लोग अमीर नहीं बन सकते हैं। अब क्यों नहीं बन सकते, इतना आसान है फिर भी नहीं बन सकते हैं, क्यों, ये इस वीडियो के अंदर हमें आपको समझ में आएगा। और आपको जो मैं बातें बोलूँगा आप खुद से एक बार सोचना समझना, फिर आपको अच्छे से और ज़्यादा समझ में आएगा। माइंड खोल कर समझने की कोशिश करना। अभी देखो मैं अपनी बात कर रहा हूँ और मेरी जगह आप लोग खुद अपने आप को रख के देखना और चारों तरफ का एनालाइज करने की कोशिश करना। अगर आप एक नॉर्मल से टाउन में हो तो ज़्यादा और अच्छी तरह से समझ पाओगे, और अगर एक आप टॉप सिटीज़ में, मतलब टॉप थर्टी सिटीज़ इंडिया के आती है उन सब में से अगर बिलोंग करते हो तो वहाँ पे ज़्यादा आप रिलेट नहीं कर पाओगे, लेकिन अगर बी टाउन्स में आप रहते हो तो बहुत ज़्यादा रिलेट कर पाओगे। मैं जहाँ पे अभी रह रहा हूँ वहाँ आसपास के मतलब दस घर भी आप उठा लेते हो, ज़ीरो, दस में से एक भी इंसान invest नहीं करता Mutual Funds में। स्टॉक मार्केट तो छोड़ ही दो, म्यूचुअल फंड में invest नहीं करता। मतलब कई सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने इतना टीवी पे ऐड आता है, फेसबुक, यूट्यूब सब जगह ऐड आता है, फिर भी नाम नहीं सुना Mutual Funds का, इन्वेस्टमेंट तो छोड़ दो, कैसे होगा। मेजॉरिटी में लोग तो यही छट जाते हैं कि उनको इतना सब कुछ आसान हो गया, इतना आगे आ गया है टेक, फिर भी Mutual Funds के बारे में जानकारी नहीं है, और जानकारी है तो भी invest नहीं करेंगे। जहाँ पे मैं रह रहा हूँ वहाँ की मैं बात कर रहा हूँ, जो मेरा गांव है वहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, और आसपास के इलाके की बात कर रहा हूँ। ज़्यादातर लोग नहीं करना ही नहीं, कुछ लोग करते हैं, ऑब्वियस है करते हैं, लेकिन मेजॉरिटी में जो लोगों की परसेंटेज है वो ऐसी है या तो नहीं जानते हैं, नहीं समझते हैं, या फिर जानने समझने के बाद भी नहीं करते हैं इन्वेस्टमेंट। क्लियर है? मेजॉरिटी में जो हमारी पॉपुलेशन है वो दो भाग में यही बट जा रही है, और ज़्यादा भाग ऐसे लोगों का है जो कि या तो नहीं करते हैं क्योंकि उनको जानकारी नहीं है, या तो जानबूझकर नहीं करते हैं। तो बहुत कम ही ऐसे लोग हैं जो कि स्टेप उठा पाते हैं इन्वेस्टमेंट करने का। ठीक है, यहाँ पे काफ़ी सारे लोग छट गए। दूसरे लोगों की छटाई होती है, जैसे अभी की हम बात करते हैं, मार्केट ऑल टाइम हाई पे सब लोग बढ़ चढ़कर एकदम खुश होकर एकदम जबरदस्त इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन जैसे पाँच परसेंट का करेक्शन किसी रीजन से आ जाता है, फटाक से बाहर।
पाँच दस परसेंट की करेक्शन नहीं झेल पाते हैं और डर के बाहर निकल जाते हैं, जैसे दुनिया तो ख़त्म ही होने वाली है, मार्केट तो ख़त्म ही होने वाली है। ठीक है, तो जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया उसमें से भी यहाँ पे लोग छट गए। इसके बाद कुछ लोग आते हैं, छः महीने तक इन्वेस्टेड है, मज़ा नहीं आ रहा है, रिटर्न नहीं मिल रहा, उनको चाहिए क्विक रिटर्न, तीन महीने में, छः महीने में, साल भर में डबल करना है पैसा, मज़ा नहीं आ रहा, छः महीने में कुछ लोग निकल गए, कुछ लोग एक साल तक वेट किया निकल गए, कुछ लोग दो साल तक वेट किया निकल गए। तो काफ़ी सारे लोग ऐसे भी छट जाते हैं। और ऐसा हमने एम एफ आई सभी के डेटा में भी देखा है कि ज़्यादातर लोग दो साल के अंदर अंदर में जो एस I P start करते हैं एग्जिट करके हट जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दो तीन तरीके के लोग तो मैंने बता दिया कि सबसे पहले तो इन्वेस्टेड इन्वेस्टमेंट ही नहीं करेंगे जो मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन है। दूसरा, मार्केट हाई पे है, इन्वेस्ट करेंगे, गिरते समय बेच के भाग जाएंगे। तीसरी कैटेगरी के लोग आते हैं जो कि एक से दो साल तक इन्वेस्टेड रहेंगे लेकिन उनको मज़ा नहीं आता, उनको चाहिए हर महीने पैसा दुगना, वो नहीं पाता है तो वो यहाँ से निकल जाते हैं। ठीक है, तीन कैटेगरी यहाँ पे हो गई। एक और कैटेगरी की लोग आती है, जैसे मान लो फिफ्टीन ईयर्स की हम टाइम पीरियड लेते हैं, फिफ्टीन ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, मुझे भी फिफ्टीन ईयर्स के लिए इन्वेस्ट करना है, मेरा कोई फ्रेंड भी है उसको भी फिफ्टीन ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना है। मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ अपना पैसा Small Cap के अंदर क्योंकि मुझे पता है कि मुझे उस पैसे को बीच में हाथ ही नहीं लगाना है, उसको भी पता है कि बीच में पैसे को हाथ नहीं लगाना है, लेकिन वो इन्वेस्ट कर रहा है Large Cap म्यूचुअल फंड में। बताओ, जमीन आसमान का अंतर होगा जो एंड में कॉर्पस बनेगा, जमीन आसमान का अंतर होगा। Large Cap में कोई इन्वेस्ट करता है प्रॉपर ब्लू चिप फंड्स में और कोई इन्वेस्ट करता है Small Cap फंड में, तो, तो यहाँ पे भी है कि दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है पैसे में। तो यही रीजन है कि सब कुछ जानने समझने के बावजूद में सब लोग एक साथ फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव नहीं कर सकते, अमीर नहीं बन सकते, जबकि इतना ही आसान है और सबको ये सारी चीज़ें पता है, फिर भी वो नहीं कर सकते। यहाँ पे पांच कैटेगरी बताई जिसमें से एक कैटेगरी के लोग फ्रीडम अचीव कर पाएंगे, बाकी ये चार कैटेगरी के लोग नहीं कर पाएंगे, और इन चार में से एक कर भी पाएगा तो बहुत कम कर पाएगा। जबकि अभी भी तुम देखोगे, अभी से दस साल पीछे चले जाते हो, बीस लाख रुपए किसी ने एक साल दस साल पहले डाल दिए होते Small Cap फंड में, लगभग सारे Small Cap फंड्स ने एक करोड़ से ऊपर का कॉर्पस जनरेट कर दिया होता, और कुछ तीन चार फंड्स ने तो दो करोड़ के ऊपर तक का भी कॉर्पस बना दिया होता, बीस लाख रुपए का। ये सबको अभी दिख रहा है, फिर भी फ्यूचर के लिए वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो ऐसे में सब लोग एक साथ अमीर कैसे बन सकते हैं? ऐसे में सब लोग एक साथ फाइनेंशियल फ्रीडम कैसे अचीव कर सकते हैं? उम्मीद है समझ में आ गया होगा कि क्या रीजन है कि लोग इतना आसान होने पे भी और लोगों को जानकारी होने पे भी वो फाइनेंशियली फ्री नहीं हो पाते, क्योंकि या तो वो स्टेप नहीं ले पाते या तो स्टेप लेते हैं तो आधे रास्ते में रुक जाते हैं। जो चल पाता है रास्ते पे वो अचीव कर लेता है।